Hi my beautiful people, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। आप सभी लोगों का बहुत सारा वेलकम है गाइस 111 TAROT channel के ऊपर। आज की रीडिंग का जो टॉपिक है वो है कि आपकी जिंदगी में खुशियाँ कब आने वाली हैं। <laughs> काफी बारी ऐसा होता है कि हमें नहीं पता होता है कि हमारा दुख क्या है, हमारे दुखी रहने की वजह क्या है, और अगर दुखी है तो इसका सोल्यूशन क्या होगा, और ये दुख कभी जाएगा भी या नहीं जाएगा, और जाएगा तो कब जाएगा। ठीक है, तो आज की रीडिंग का जो टॉपिक है वो यही है कि आपकी जिंदगी में दुख क्या है, उस दुख की वजह क्या है, उस दुख के सोल्यूशंस क्या है, और खुशियाँ आएँगी तो कब आएँगी, और ये दुख जाएगा तो कब जाएगा। तो आई होप आप सभी लोगों के लिए आज की रीडिंग काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी और काफी अच्छी रहेगी। आज हम देखने की कोशिश करेंगे कि आपकी जिंदगी में कौन-कौन सी परेशानियाँ हैं, उनका क्या सोल्यूशंस होगा। तो आज मैं आप लोगों को आपकी परेशानियाँ भी बताऊँगी और आप लोगों को उसके सोल्यूशंस भी बताऊँगी। ठीक है, परेशानियाँ भी बताऊँगी, सोल्यूशंस भी बताऊँगी, यानी रेमेडीज भी बताऊँगी, आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। एंड, uh, हम ये भी टाइम भी देखेंगे हम लोग कि कब तक चीजें सेटल होंगी और सही होंगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। आई होप आप सब लोगों को पसंद आएगी। बस आप लोगों ने क्या करना है, अपने नाम का पहला अक्षर आप लोगों ने पिक करना है। ठीक है, अगर आप किसी और के लिए रीडिंग देख रहे हैं तो आप उनके नाम का पहला अक्षर चूज कर लें। ठीक है, तो पाइल नंबर वन में है हमारे पास कौन-कौन से अक्षर, एक बार देखते हैं। A C D E M L K I Q S T U Y. तो ये है पाइल नंबर वन के इनिशियल्स। ठीक है, अगर आपका नाम का पहला अक्षर फर्स्ट अल्फाबेट इनमें से किसी से शुरू होता है तो ये वाला पाइल आपने सेलेक्ट करना है, या आप किसी और के लिए देख रहे हैं और उनके नाम का पहला अक्षर यहाँ है तो इसे चूज करें, या फिर पाइल नंबर टू में देख लें अपने नाम का पहला अक्षर B J R V N F G O W Z H P X. ठीक है, तो आप लोगों के पास में है पाइल। आई होप आप लोगों को पाइल सिलेक्शन में ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं माजरा क्या है। Okay, hi hi my beautiful pile number one people, यानी कि आप लोगों के नाम का पहला अक्षर A C D E M L K I Q S T U Y है। तो ये है आप लोगों की रीडिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे बाबा के चरणों में रख रही हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखने की कोशिश करते हैं <clears throat> आप किस तरीके के इंसान हैं, आपकी जिंदगी में क्या परेशानियाँ हैं, उन परेशानियों का हल क्या निकल सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं।
Pile number one के लिए। हम्म मैं सारे कार्ड्स निकालूंगी गाइस, फिर बताऊंगी आप लोगों को। आप शफलिंग थोड़ा सा स्किप भी कर सकते हैं, टैप टैप करके। <laughs> हम्म, ठीक है। Bottom of the deck, angel of strength. I hope आपको सारे कार्ड्स अच्छे से दिखे। मैं थोड़ा कैमरा नीचे करती हूँ। हाँ, अभी ठीक है। Okay. Hmm. <clears throat> So my beautiful pile number one people, psychic abilities बहुत स्ट्रांग है आपके अंदर। ओके, साइकिक एबिलिटीज बहुत स्ट्रांग है आपके अंदर। आप चुटकियों में भाप जाते हो कि कौन क्या कहने की कोशिश कर रहा है, किसके मन में आपके लिए क्या चल रहा है, कौन सच में आपका वेलविशर है और कौन आपसे क्या चाहता है। आपके अपना तुरंत ऐसे चुटकियों में पहचान लेते हो कि कौन कैसा इंसान है और कौन आपसे क्या चाहता है। मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है यहाँ पे। हम्म। सेकेंड चीज जो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, जो मैं पिक कर रही हूँ, वो है कि आप सोचते बहुत हैं, है ना? चाहे आप लड़के हैं चाहे लड़की हैं, आप सोचते बहुत हैं और सोच सोच के बेड़ा गर्क कर रखा है। <laughs> ऐसा इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि देखो कितना दिल दुखा रखा है। आपको छोटी से छोटी चीज लोगों की चुभ जाती है, आप नहीं चुभाना चाह रहे होते हो, आपको ऐसा लगता है अरे कहने तो कोई बात नहीं, आप जितना इग्नोर करने की कोशिश करते हो लोग उतना ही आपको टीज करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आप बहुत ही सिंपल साधारण, अ, इंसान है, आपके अंदर छल कपट नहीं है। इनफैक्ट हो सकता है कि आपको अच्छे अच्छे कपड़े और एसेसरीज पहनना या खाना पीना या घूमना फिरना पसंद हो, लेकिन जब आपका मन करता है तो सिर्फ और सिर्फ आप घर पे रहना पसंद करते हैं। आप किसी का भी है ना इंटरफेयर अपनी लाइफ के अंदर, अपने फैसलों के अंदर, अपने डिसीजंस के अंदर लेना पसंद नहीं करते। ओके, आप लोगों को कैफीन थोड़ा कम पसंद है, हो सकता है फिर भी कैफीन कम पसंद है, बट स्टिल आप चाय पीना बहुत बहुत पसंद करते हैं। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मीठे के शौकीन मुझे फील हो रहे हैं। एंड आप में से काफी लोग ऐसे हैं जिन्हें तीखा पसंद है, लेकिन तीखे में भी कुछ वैरायटीज पसंद है। काफी फूडी काइंड ऑफ पर्सनालिटी मुझे यहाँ पे नजर आ रही है। लेकिन अभी कुछ पास्ट कुछ डेज से या पास्ट कुछ मंथ से या कुछ ईयर्स से ना मुझे आपकी एनर्जीज काफी ज्यादा विपरीत नजर आ रही है कि आप एकदम 360 टर्न कर चुके हो, आप बहुत ज्यादा ना बदल चुके हो, आपका दिल दुखा हुआ है, आप समाज से कट ऑफ हो रहे हो, आप कम्युनिटी से डिफरेंट हो रहे हो, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि करना क्या चाहिए। और ना लोगों के ऊपर आपका जो ट्रस्ट है, जो आपका फेथ है, वो जीरो हो चुका है। मतलब अगर आपको कोई सही राय भी देने की कोशिश करता है ना तो आपको ऐसा लगता है कि ये ना मुझे ताने दे रहा है, ठीक है। तो <clears throat> काफी डिस्टर्ब सी फीलिंग आ रही है मेरे को, जबकि आपको पता है, जबकि आपको ना रियलिटी पता है। We have the sixth chakra card here. आपकी एबिलिटीज इतनी स्ट्रांग है कि आपको पता है, but still you are not getting that point. आप फिर भी वो चीज, वो पॉइंट नहीं पिक कर पा रहे हैं। आपको पता है आपके लिए, देखो फिर फिर थ्री ऑफ सोर्ड्स, आपको पता है आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है, आपको पता है आपकी कौन कौन आपके सच में अपने है, कौन नहीं है, लेकिन आप किसी पे भी विश्वास नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। इनफैक्ट हो सकता है कई लोग जो वीडियोस देख रहे हैं वो वीडियो पे भी विश्वास नहीं कर पाए, आगे अगर कुछ अच्छी प्रिडिक्शन निकल आती है तो, ठीक है, कि अच्छा ऐसा भी हो सकता है मेरी जिंदगी में, नहीं मुझे तो नहीं लगता। <laughs> ये वाला कार्ड चाहिए। See, two of swords. Hmm hmm ठीक है, okay. Bottom of the deck, ten of cups. Hmm <coughs> Okay, so zodiacs मैं वैसे बताना नहीं चाह रही थी, बट मैं बता देती हूँ। Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Gemini, Libra, Aquarius. आप या आपके पर्सन का साइन हो सकता है, ठीक है। यस, लियो भी मुझे पर्सनालिटी फील हो रही है बहुत सारे लोगों की।
आपकी जो पर्सनालिटी है ना, वो आग जैसी है, ठीक है? पैशनेट हैं आप, काफी बोल्ड हैं आप। अगर लेडी देख रही हैं तो girls you are very beautiful, ठीक है? इन एंड आउट दोनों तरफ से बहुत खूबसूरत है आप। जो लड़के देख रहे हैं वो भी बहुत खूबसूरत है, वो भी बहुत हैंडसम है, ठीक है? गुड लुकिंग है, चार्म ही अलग है, लोग आपके ऊपर बहुत मरते हैं। अम, कई बार आपको ऐसा लगता होगा अरे मेरे अंदर तो ऐसा कुछ भी नहीं है, स्टिल लोग मेरे ऊपर मर रहे हैं। तो मैं बता दूं ऐसा इसलिए क्योंकि आपकी जो इनर, इनर जो सेल्फ है ना आपका, जो आपका इनर अट्रैक्शन है, जो आपकी इनर एनर्जीज है, वो बहुत स्ट्रांग है, बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। <clears throat> चलिए अब बात करते हैं कि आपकी जिंदगी में दुख क्या-क्या है। तो मैंने आपको ये बताया आपकी पर्सनालिटी कैसी है, ठीक है, ताकि आपको पता लग जाए ये आप ही की रीडिंग है। कई बार क्या होता है ना कि कुछ चीजें यहाँ से मैच करती हैं, कुछ चीजें पाइल नंबर टू से मैच कर जाती हैं, ओके, एंड कुछ चीजें नहीं आती because this is general reading, है ना। तो, um, just take what resonates with you, बाकी सबको आप छोड़ दें, ओके। अब हम बात करते हैं आपकी जिंदगी में दुख क्या क्या है। पर्सनालिटी आपने देखी ली। दुख है आपकी जिंदगी में कि आप कंफ्यूज हैं, बहुत सारी चीजों को लेके कंफ्यूज हैं। हो सकता है एक से ज्यादा कोई चीज हो जिसको लेके आप कंफ्यूज हैं। हो सकता है कि आपकी जिंदगी में ना कई तरीके के बर्डन है, चाहे वो करियर से रिलेटेड हो, चाहे प्यार से रिलेटेड हो। मुझे तो यहाँ पे ना करियर से तो कम और प्यार, किस्मत और दोस्त, यारी, रिश्तेदारी, कम्युनिटी, कास्ट, सोसाइटी, इन सबसे आपका ना बहुत ज्यादा गंदा वाला सा कनेक्शन नजर आ रहा है। जैसे आप अपने दोस्तों के लिए बहुत करते हैं लेकिन आपको मिलता नहीं है, है ना। आप अपने रिलेटिव्स के लिए बहुत करते हैं लेकिन बदले में सिर्फ और सिर्फ लेग पुलर्स मिलते हैं आपको, टांग पकड़ के खींचने वाले लोग, ठीक है, पिंचर्स मिलते हैं आपको, गंदे तरीके से पिंच करने वाले, नेगेटिवली मैनिपुलेट करने वाले आपको मिलते हैं। तो आप कंफ्यूज है बहुत ज्यादा दो चीजों को लेकर के। ये दो चीजें आपकी करियर, लव भी हो सकता है, लव करियर भी हो सकता है, या फिर कोई दो पर्सन्स हो सकती हैं, या फिर ऐसा हो सकता है कि <clears throat> दो पर्सन ना हो, कोई दो ऐसी अपॉर्चुनिटी हो करियर रिलेटेड, तो एक तो हो जो, अम, आपको आपके घर पे, अ, रोक रही है, ठीक है, घर वालों की तरफ और प्यार की तरफ लेके आ रही है, और एक अपॉर्चुनिटी ऐसी हो सकती है <coughs> सॉरी, जिसके अंदर है तो बहुत कुछ लेकिन वो आपको अपनों से दूर कर रही है, ठीक है। तीसरी चीज मुझे यहाँ पे नजर आ रही है प्यार। प्यार में यहाँ पे बहुत सारे लोग पाइल नंबर वन धोखा खाए हुए बैठे हैं, या फिर खुद ने किसी को धोखा खिलाया है, या फिर एक ऐसी सिचुएशन में फंसे हुए हैं जहां पर फैमिली इन्वॉल्व है, या फिर, अ, किसी तरीके की थर्ड पार्टी इन्वॉल्वेशन है, ओके। तो आपका दिल बहुत गंदा वाला क्रश हुआ पड़ा है। या कई मुझे मैरिड कपल ऐसे दिख रहे हैं बिकॉज सन का कार्ड है कि वो मैरिड है बट स्टिल वो हैप्पी नहीं है, अनहेल्दी मैरिज के अंदर है, ठीक है, unhealthy physical relations and intimacy में भी इन्वॉल्व है, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है, ठीक है।
और आप इतने ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, इतने ज़्यादा परेशान हो चुके हैं अपनी मैरिड लाइफ से कि आप किसी और को पसंद करने लगे हैं। और हो सकता है कि वो पर्सन बहुत सारी चीज़ें आपके लिए कर रहा है, लेकिन श्योरिटी नहीं कि वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में आगे रहेगा या नहीं रहेगा। ओके, हम्म, मतलब खुद की ज़िंदगी से सेटिस्फाइड नहीं है आप, ना पैसे से, ना दिखने से, ना होने से। कई बारी तो आपको ऐसा लगता होगा कि मैं इस ज़िंदगी में ही क्यों हूँ, मर क्यों नहीं जाऊँ। मैं, मैं बहुत गंदी वाली एनर्जीज देख रही हूँ गाइस। इस तरीके की एनर्जीज में आप क्यों हैं? ऐसे रहेंगे तो कैसे चलेगा? एस ऑफ पेनिकल्स, रिवर्सल्स नहीं ले रही हूँ। Wheel of fortune, six of pentacles. होने को तो ये सिक्स ऑफ पेनिकल्स का कार्ड है, लेकिन ये कार्ड ना मुझे स्पेशली इस डेक के अंदर ये कार्ड मुझे ऐसी फीलिंग्स देता है जैसे ज्वाइनिंग ऑफ टू पीपल, जैसे सिक्स ऑफ पेनिकल्स नहीं, ये टू ऑफ कप्स का कार्ड हो, मुझे ऐसी फीलिंग देता है, ठीक है। तो एक चीज तो मैं आपको बता दूं, ये जितनी भी समस्याएं आपकी जिंदगी में चल रही है कि आप सेटिस्फाइड फील नहीं कर रहे हैं, आप कंफ्यूज बहुत ज्यादा हैं, कि आपको अपनी जिंदगी में पॉसिबिलिटीज नजर नहीं आती है, कि आप तड़प जाते हो, आपको अपनी जिंदगी अच्छी नहीं नजर आती है, ना करियर के लिहाज से ना लव के लिहाज से, कि आप बस दुखी रहते हो, कि आपको कोई छोड़ के चला गया है। एक चीज तो है जो मैं यहाँ पे सोल्यूशन आपको देना चाहती हूँ, या ऐसा कह लो कि बताना चाहती हूँ, ये सब कुछ आपके नसीब में था, ठीक है, ये सब कुछ आपके नसीब में था। देखिए कई बार क्या होता है, हमें ऐसा लगता है कि हमारी जिंदगी <coughs> औरों जैसी क्यों नहीं है, <coughs> हम कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं। कंपैरिजन नहीं करना चाहिए। देखो उसके पास्ट लाइफ कर्मा पता नहीं क्या थे, आपके पास्ट लाइफ कर्मा क्या है, ओके। तो पास्ट लाइफ कर्मास के ऊपर आपका आज डिपेंड है। अब कई लोग यहाँ पे तर्कधारी होंगे जो बोलेंगे कि जब हमें पता ही नहीं है तो हम उस चीज का क्यों भुगते। अरे भाई डिवाइनिक ऑर्डर है, ठीक है। मैथमेटिक्स में टेंथ में नाइन्थ में, अगर इलेवेंथ की या ट्वेल्थ की बात नहीं करूंगी बिकॉज हो सकता है आपके पास वो सब्जेक्ट ही ना हो, लेकिन नाइन टेंथ में हम एक्स की वैल्यू निकालते थे या नहीं निकालते थे, ठीक है, निकालते थे ना। वो कहीं दिख रहा है हमें? ट्रिग्नोमेट्री करी थी ना, साइन कॉस थीटा फलाना ढिमकाना, है ना। कई ऐसे प्लेसेस हैं। अभी चलो मैं तो मेडिकल से रिलेटेड हूँ, मेरे पास में साइंस भी थी, मेरे पास बायोलॉजी भी था और मेरे पास मैथ्स भी था, लेकिन फिर भी आप ये देखो मेरा मैथ्स तो बहुत कमजोर था, टू बी वेरी ऑनेस्ट, <laughs> शायद इसीलिए मेडिकल में हूँ।
आ, नहीं ऐसा नहीं, मैं बचपन से डॉक्टर बनना चाहती थी। तो चलो जो भी था, जो भी मेरा छोड़ो, लेकिन उस वक्त हमने वो चीज सीखी ना, अब उसका इम्पैक्ट यहाँ पे नहीं है, हमें नहीं पता कहाँ क्या यूज हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज यूज हो रही होगी, उसके बारे में भले हमें पता नहीं है। कई लोगों को मैंने कहते सुना है कि हमने तो ऐसे किया था, <coughs> हमने तो वैसे किया था, मैथ्स में ये था, फिजिक्स में ये था, ये ऐसे थी वैसे थी। अरे बाबा, जिसने कुछ सिलेबस बनाया है या किसी ने कुछ अगर बनाया है तो सोच समझ के ही बनाया होगा ना, ऐवें ही तो नहीं छाप दिया कि हाँ पढ़ लो और निकल लो, ऐसा नहीं होता है। कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज आपके इंटरेस्ट के सारे इंटरेस्टों को एक साथ भर दिया जाता है और फिर उसके हिसाब से आपका देखा जाता है, फिर आप खुद ही अपना इवेल्युएशन करते हैं और उस फील्ड में चले जाते हैं। जैसे अब मेरा मैथ्स अच्छा नहीं था तो मैंने इंजीनियरिंग नहीं चूज करी, मैंने मेडिकल चूज करा, समझ रहे? So this is the thing. अभी भले से आपको ऐसा लग रहा है भाई पास्ट में पता नहीं मैंने क्या किया था, उसकी सजा मैं आज भुगत रहा हूं या भुगत रही हूं, तो it doesn't make sense at all. जरूरी नहीं है लेकिन है, ठीक है। तो डिवाइनिक ऑर्डर्स हैं, हम उनको ही फॉलो करके जी सकते हैं, हम उनके विपरीत या अगेंस्ट नहीं जा सकते। कई लोग जाने की कोशिश करते हैं, उनके साथ फिर कुछ खासा वो उखाड़ नहीं पाते हैं, ठीक है। तो उस चीज को एक्सेप्ट करें और उस चीज को एक्सेप्ट करके उसका सोल्यूशन निकालें, ना कि उसमें तर्क वितर्क करके अपना टाइम वेस्ट करें, ठीक है, सिंपल। तो ये चीज कहीं ना कहीं व्हील ऑफ फॉर्चून आपके नसीब में थी कि इस तरीके से सारी नेगेटिविटी और बर्डन और ये सब कुछ ऐसे क्रिएट होगा, लेकिन ये नेगेटिविटी और ये बर्डन मुझे खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। ओके, अब कैसे खत्म होता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि मैं आपको सोल्यूशंस बताऊंगी, अभी रुको। <clears throat> सबसे पहले मैं कुछ आप लोगों के लिए ना यहाँ पे से कार्ड्स निकालना चाहती हूँ। ये सारे बर्डन्स खत्म होंगे आपके। पहली चीज तो ये सब इसलिए हो रहा था क्योंकि ये आपका पास्ट लाइफ कर्मा है, ओके, रीजंस जो मैं आपको बता रही हूँ। दूसरा, आपके खुद के इस जन्म के कुछ ऐसे स्टेप्स रहे हैं जो आपने गलत लिए हैं, उनको आपको सही करना है। ये आपके करियर रिलेटेड भी हो सकते हैं या आपके लव रिलेटेड भी हो सकते हैं, ओके। मूलाधार ओजस का कार्ड है हमारे पास, और हमारे पास किसका कार्ड है देखें तो तपस। तपस्या करें, पॉजिटिवली मेडिटेट करें। अब तपस्या का मतलब सिर्फ मेडिटेशन नहीं होता है, हम डे टू डे लाइफ में किसी चीज को मार रहे हैं और अपना स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव बढ़ा रहे हैं, ये भी एक तप है, ठीक है। <coughs> ये भी एक तरीके का तप है। So don't underestimate your own powers, on your own spiritual powers. कई लोगों को मैंने कहते सुना है हम तो स्पिरिचुअल नहीं है जी, क्या हम अच्छे खुश खुशनुमा जिंदगी बिता सकते हैं? अरे बाबा, हर कोई स्पिरिचुअल होता है, बट बात यह है कि वो चीज इनेट हुई है, वो चीज डोमिनेंट हुई है या नहीं। पढ़ा है ना आप लोगों ने डोमिनेंट एंड रिसेसिव, बायोलॉजी में पढ़ा होगा फॉर श्योर, नहीं पढ़ा है तो मैं बता देती हूँ। चीजें होती हैं, ठीक है, डोमिनेंट भी हो सकती है, रिसेसिव भी हो सकती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो दोनों के दोनों साथ साथ दिखे हैं आपको। समटाइम इट हैपन्स।
तो सबसे पहले मैंने आपको रीजंस बता दिए, कैरेक्टरिस्टिक्स बता दिए, अब मैं आपको बताती हूँ सोल्यूशन। सबसे पहला सोल्यूशन है खुद को ब्लेम करना बंद कर दो। आप में से काफी लोग ऐसे होंगे जो खुद को ही ब्लेम करते रहते हैं, हाय मेरी तो जिंदगी ऐसी है, हाय मेरा तो वो है। खुद को ब्लेम करना बंद करें। दूसरी चीज, अपने करियर पे फोकस करें। अब आप बोलेंगे करियर पे फोकस क्या करें, मेरा तो करियर ही बिल्कुल सही नहीं चल रहा है। कोई बात नहीं, ग्रीन तारा माँ की चैंटिंग करें, ठीक है, ग्रीन तारा मंत्र की चैंटिंग करें। ओम तारे तू तारे तारे सोहा, कई लोग इसको प्रोनाउंस करते हैं ओम तारे तू तारे तूरे सोहा, कई लोग इसको प्रोनाउंस करते हैं ओम तारे तू तारे तू तोरे तोरे सोहा, ठीक है। सो इट डिपेंड्स कि आपकी वाइब्रेशंस किससे मैच करती हैं, आप वैसा वाला करें, पॉजिटिविटी के साथ करें, 111 या 108 टाइम्स करें, ठीक है, अपने करियर को बढ़ाने के लिए। <clears throat> दूसरी और सबसे तीसरी और सबसे अहम चीज, डेली 15 मिनट मेडिटेशन करें, ठीक है। और आपने एक रेमेडी करनी है आज से ही। आपने क्या करना है, <clears throat> एक पेपर लेना है, ग्रीन पेन लेना है एंड ब्लैक पेन लेना है, ठीक है। अब आपने सेलेक्ट करना है कि कौन सी तो चीज आपकी जिंदगी में बढ़े और कौन सी चीज आपकी जिंदगी में घटे। जो चीज आप घटाना चाहते हैं एक लाइन खींचिए बीच में, ठीक है। जो चीज बढ़े उसके लिए <coughs> आप ग्रीन पेन से लिखें कि ये चीज, ये चीज, ये चीज मेरी जिंदगी में हो रही है, और इधर ब्लैक पेन ले और उससे लिखे कि ये चीज, ये चीज, ये चीज, ये चीज मेरी जिंदगी से जा रही है, खत्म हो रही है, ठीक है। अब इसको फोल्ड करें और नेक्स्ट अब जो आपका फुल मून आएगा, अभी तो फुल मून नहीं है, कल ही गया है, कल परसों ही। अब जब आपका फुल मून आए तब आपने उसको क्या करना है, मून के सामने ही तीली लगाओ, माचिस लगाओ और जला दो, ठीक है। ये रिचुअल है जो मैंने आपको आज बताया, तो ये आपने करना है, ठीक है जी। अब हम देखेंगे, तो मैंने आपको सॉल्यूशंस भी बता दिए हैं अब, ठीक है। अब कोई रोएगा पीटेगा नहीं। आप लोग बोलते हैं कि सॉल्यूशंस बताया करो, तो मैंने आपको सॉल्यूशंस भी बताए हैं। और रही बात, एक चीज मैं आपको बता दूं, कोई आपको 70 सॉल्यूशंस बता दे, लेकिन आप अगर अंतर मन से खुश नहीं हो तो चीजें कभी सही नहीं हो सकती, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। खुद को सुखी करने के लिए, खुद को सही करने के लिए सिंपलेस्ट चीज है, खुद का कंपैरिजन किसी से मत करो और किसी से भी कुछ भी एक्सपेक्ट मत करो। मुझे पता है थोड़ा सा टफ है, यही तो तपस्या है आपके लिए, तपस्या का कार्ड है <laughs> ये तपस्या। ऐसा करोगे ना आप तो आपको फीलिंग आएगी कि हाँ चीजें सही हो रही हैं मेरी लाइफ में। नाउ लेट मी चेक आपके दुखों का अंत कब होने वाला है।
ये कार्ड भी निकल गया तो ले लेते हैं। हम्म। तो आपके दुखों का अंत हो रहा है बहुत सारे लोगों के लिए अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में। अभी से आप देख लीजिएगा, कुछ लोगों के लिए पंद्रह दिन में, कुछ लोगों के लिए दो दिन में, कुछ लोगों के लिए वन मंथ लगेगा एंड कुछ लोगों के लिए अभी कम से कम चार से पांच सप्ताह लगेंगे, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे कार्ड्स देख लीजिए आप, आपको बार बार बोला जा रहा है कि होपफुल रहिए, ठीक है। भले से ये हर्मिट नेगेटिव कार्ड है लेकिन ये होप कार्ड है, पॉजिटिव रहिए, होप में रहिए। Again wheel of fortune, again that the same thing, जो भी था आपकी किस्मत में था उसको कोसना बंद कर दें, अपनी किस्मत को कोसना बंद कर दें। प्यार के लिए परेशान है, तड़प रहे हैं, जो सही है वो आपको समय पर जरूर मिलेगा, उससे अपनी एनर्जीज हटा के खुद पे ध्यान देना शुरू करें, okay. Now let me check advices for you. Divine timing, अभी बोला था मैंने आपको, surrender and raise your vibration, ये तीनों चीज मैंने अभी आपको बोली तो तीनों चीज आ गई। एडवाइजेस, जो हो रहा है होने दो, बाहर में जाए, ऐसी कराए, अपनी ऐसी एनर्जी में आ जाओ, ठीक है। टोटली खुद के ऊपर फोकस करो, जब डिवाइन टाइमिंग आएगी तो चीजें अपने आप सही हो जाएंगी। सरेंडर करो और अपनी वाइब्रेशंस को बढ़ाओ, ठीक है, पॉजिटिवली बढ़ाओ, ये आपने करना है अब से। तो I hope कि पाइल नंबर वन पीपल आप लोग सेटिस्फाइड हुए होंगे आज की रीडिंग से। हुए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and for sure for any kind of other paid readings आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। बस अपना अपना ध्यान रखें एंड इन तीन चीजों को जरूर समझें। जो हो रहा है होने दो, चीजें अपने आप सही होंगी, सरेंडर कर दो और अपनी वाइब्रेशंस बढ़ाओ, ठीक है। खुश रहने की कोशिश करो, सब सही होगा। Bye. Hi hi my beautiful pile number two people. तो यानी आप लोगों के initial B F G H J N O P R V W X Z है। तो ये है आप लोगों की रीडिंग, ठीक है। चलिए चेक करते हैं सबसे पहले कि आप किस तरीके के इंसान हैं, ओके। कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बताऊंगी, फिर हम आपके दुख दर्द देखेंगे, फिर सॉल्यूशंस देखेंगे एंड फिर हम लोग Timings देखेंगे कि कब सब कुछ सही होगा। नहीं, मैं खुद लूंगी कार्ड्स।
Patience, <clears throat> yin and yang, and hostilities. Hmm. Okay. Okay, so pile number two people, मुझे यहाँ पे ऐसी एनर्जीज आ रही हैं कि आप काफी ज्यादा शांत, सभ्य किस्म के इंसान हैं। आपके अंदर लोभ, मोह, लालच, ईर्ष्या काइंड ऑफ चीजें नहीं है, ठीक है, लेकिन आप स्मार्ट बहुत हैं और अगर खुद का भला करना हो या सामने वाले का भला करना हो तो आप झूठ बोलने से कतराते नहीं हैं। आप अपना खुद का सही होना भी देखते हैं, ठीक है, लेकिन आप सामने वाले का कभी बुरा नहीं करते, तो इसे हम स्वार्थ नहीं बोलेंगे। कई लोगों को डेफिनेशन ही नहीं पता होती कि सेल्फिशनेस और सेल्फ लव में क्या अंतर है। सेल्फ लव होता है कि खुद का भला करते हुए सामने वाले का भला करना या खुद के भले से किसी का बुरा ना होने देना। और सेल्फिशनेस का मतलब है कि दूसरा तो जाए भाड़ में, मेरे को कोई मीनिंग नहीं है, मेरे को कोई मतलब नहीं है, तुम जाओ भाड़ में, मुझे तो बस मेरा देखना है, ठीक है, खुद का भला होना चाहिए, बाकी सबका बुरा हो जाए, मेरे को कोई मतलब नहीं है। ये होता है सेल्फिशनेस, ठीक है। आई होप अब आपको क्लियर हुआ होगा। तो आप सेल्फ लव करने वालों में से हैं, आप खुद के बारे में अच्छा सोचते हैं, आप खुद को पॉजिटिविटी देने की कोशिश करते हैं। या ऐसा हो सकता है कि ये अभी कुछ समय पहले से ही हुआ है क्योंकि हॉस्टिलिटी और यिन एंड यांग का कार्ड है। पहले हो सकता है कि आप बहुत ज्यादा उदास रहते थे, परेशान रहते थे, दुखी रहते थे, फ्रस्ट्रेटेड रहते थे, लेकिन जब आपको पता लगा, हो सकता है आपकी लाइफ में कोई पर्सन आए हो, या ऐसा हो सकता है कि आपकी जिंदगी में कुछ अच्छा अच्छा हुआ हो, या ऐसा हो सकता है कि आपकी, अ, फैमिली में किसी ने आपको समझाया हो, तो आप क्या है law of attraction, meditation, spirituality etcetera etcetera पे बहुत ज्यादा फोकस करने लगे हैं। और अब आप ऐसा देख रहे हैं कि आप कहीं ना कहीं ठीक हो रहे हैं। आप किसी के ना बेवजह कीड़ा करना पसंद नहीं करते। आपकी पर्सनालिटी की बहुत अच्छी खासियत मुझे यहाँ पे नजर आ रही है। आप कभी भी किसी को कुछ गलत बोलना पसंद नहीं करते, किसी के बारे में गॉसिप्स करना पसंद नहीं करते। हालाँकि पसंद है आपको <laughs> आपको पसंद है, we have the hostilities card. आपको ये पता है कि, अ, आपको अच्छा लगता है लोगों की बातें सुनना कि किसी की जिंदगी में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। देखो, to be very honest and very frank reading कर रही हूँ, ठीक है, so don't take negative way में इस चीज को लें और देखें। हो सकता है जनरल रीडिंग है, कुछ चीजें आपसे रेजोनेट करें, कुछ ना करें, ओके।
<clears throat> तो आप, आपको पता है कि गलत है किसी की गॉसिप वगैरह करना, तो आप गॉसिप करना या किसी से पूछना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अगर आपको कोई बताता है तो आप मना भी नहीं करेंगे उसको, ठीक है जी। आप में से बहुत लोग तीखा खाना पसंद करते हैं, एकदम चटपटा और तीखा खाना, ठीक है। और आपको खुद से इतना प्यार है, खुद की केयर करना आपको पसंद है, खुद को पैम्पर करना पसंद है। हो सकता है आप हेल्थ और फर्टिलिटी और बॉडी को लेकर के बहुत ज़्यादा मतलब कहते हैं ना हेल्थ कॉन्शियस होना, तो वैसे हैं। आपकी एनर्जीज काफ़ी ज़्यादा रिजिड हैं कई बारी, और आपको कई बारी ना अजीब अजीब से थॉट्स आते हैं, सपने आते हैं, ओवर स्ट्रेस कर लेते हो कभी कभार, लेकिन चीज़ों से जल्दी ही मूव इन कर जाते हो, ठीक है, मूव ऑन कर जाते हो। आपको ऐसा लगता है कि चीज़ों को जल्दी ही हमें ना पॉजिटिव वे में चेंज कर लेना चाहिए, वो हमारे लिए बेस्ट होगा। <clears throat> एंड आपकी हमेशा ख्वाहिश होती है कि आप समझें, सामने वाला आपको समझे और आप चीज़ों को सही करें, ठीक है। लेकिन आप किसी चीज़ को लेके बहुत पेशेंसली वेट कर रहे हैं, या ऐसा हो सकता है कि आपके अंदर पेशेंस हद है, ओके। आपने ना बहुत सारे ऐसे नेगेटिव नेगेटिव चीजें सही हैं जो बंदा अगर कोई और सहता तो उसकी जिंदगी तो बर्बाद हो जाती, ठीक है। Wheel of fortune, six of swords, the world. ये वर्ल्ड ना मेरे को व्हील ऑफ फॉर्च्यून की याद दिलाता है। And king of pentacles. So you are a good adviser, या हो सकते हैं गुड ग्रेट हीलर हैं आप, आ, या ऐसा हो सकता है कि आप लोगों को बहुत अच्छा समझाते हैं, लोगों को बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर पाते हैं, या ऐसा हो सकता है कि आपके अंदर एनर्जीज ही कुछ इतनी फास्ट फॉरवर्ड काइंड है कि आप आ, लोगों की एनर्जीज को फील कर पाते हैं। आप एम्पैथ हैं एंड आप अभी किसी तरीके के twinflame या soulmate रिलेशनशिप में हैं। कई लोग twinflame soulmate रिलेशनशिप में जो नहीं है उन लोगों के लिए कि आप एक बैलेंस्ड फॉर्म चाहते हैं या आप बैलेंसिंग एनर्जीज में हैं, ठीक है जी। हम्म। आपको अपने लव की प्रॉब्लम नजर आ रही है मुझे। कुछ लोगों के लिए करियर रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज दिख रहे हैं। हालाँकि सब कुछ सही करने वाले लोगों में से हो आप, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इधर उधर आपकी पर्सनालिटी हो जाती है। आपको बहुत कुछ सही करना पसंद है, चीजों को सही तरीके से देखना पसंद है। आप कभी भी ना किसी भी तरीके से नेगेटिव पुल में नहीं बहते हो, आप कभी भी किसी तरीके के नेगेटिव इशू में नहीं रहते हो। आपको ऐसा रहता है कि it's okay, जो हो रहा है होने दो, और अच्छा सोचो, ठीक है? लेकिन आप दुखी हैं अपनी स्टेबिलिटीज को लेकर के, दुखी है कि भाई मेरी किस्मत में ही ऐसा दुख क्यों है। हो सकता है आप जिससे प्यार करते हैं वो आपको कोई कमिटमेंट नहीं दे पा रहे हैं। हो सकता है कि हम्म सी फाइव ऑफ सोर्ड्स, जिस पर्सन के साथ आप अपनी पूरी जिंदगी बिताना चाहते हैं उस पर्सन को आपकी पड़ी ही नहीं है। या फिर ऐसा हो सकता है कि हमेशा आपने ना एक तरीके की नेगेटिविटी ही सही है, थ्री ऑफ सोर्ड्स, लेकिन फिर भी आप उस दर्द से निकले हैं, बाहर आए हैं, आपने मूव ऑन किया है और अब आप चाहते हैं कि आपको सिर्फ और सिर्फ जस्टिस मिले, <clears throat> आपको न्याय मिले, आपको होप्स मिले, आपको पावर्स मिले, ठीक है। आप कहीं ना कहीं ना भगवान जी को भी दोष दे देते होंगे, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है पाइल नंबर टू पीपल। इतना पॉजिटिव होने पर भी आप कहीं ना कहीं भगवान जी को भी बोल देते होंगे कि आपकी वजह से देखो मेरी जिंदगी में क्या क्या हो रहा है, आपकी वजह से मेरी जिंदगी में ये हो गया, आपने ये कर दिया, आपने वो कर दिया। ऐसी एनर्जीज आपकी बहुत ज्यादा फील करा रही है मेरे को। हम्म आप अपनी लव लाइफ से दुखी हैं क्योंकि कोई आपको छोड़ के गया है, बहुत गंदा तोड़ के गया है या कोई डिसेप्शन दे के गया है। आप स्टेबल होना चाहते हैं अपनी जिंदगी में, आप स्टेबिलिटी चाहते हैं, हम्म या कुछ लोग बड़ा घर बनाना चाहते हैं, कुछ लोग प्रेगनेंसी चाहते हैं, कुछ लोग शादी चाहते हैं, ओके, कुछ लोग रिकंसिलिएशन चाहते हैं with their own past person, इसलिए अपने आप को इतना बैलेंस कर रहे हैं। कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेशन चाहते हैं बिना किसी लड़ाई झगड़े का, प्रॉपर कम्युनिकेशन, ठीक है। <clears throat> ओके, तो मैंने आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बताई, प्रॉब्लम्स बताई, अब मैं आपको थोड़ा सा रीजंस भी बताऊंगी, फिर हम गाइडेंस भी देखेंगे। देखिए, अब सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ रीजंस क्या हैं। देखो, सबसे पहला रीजन मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है कि आप हो सकता है twinflame रिलेशनशिप्स में हैं, ठीक है, twinflame रिलेशनशिप्स में है या higher level of soulmate relationship में है, तो आपका सबसे पहला दायित्व ही बनता है अपने आप को इन सब चीजों से निकाल करके एक ऐसे सतयोगी पुरुष या सतयोगी आत्मा की एनर्जी में लेके आना जिसको एज सच किसी भी चीज से ना फर्क नहीं पड़ता। आपको एकदम ऐसे पॉजिटिव पोलाइट एनर्जी में होने की जरूरत है जहां पर आप किसी भी चीज से बाध्य नहीं है, समझ रहे हैं? हम्म, जहां पर आप किसी चीज से बाध्य नहीं है, आपको कोई परेशान करता नहीं है, आप अच्छा सोचते हैं। सबसे पहली चीज तो आपको इस एनर्जी में आने की जरूरत है।
दूसरा ये, चलो पास्ट लाइफ कर्मा जो भी रहा, आप twinflame है या soulmate है, आपका कर्म ही यही है, इस वजह से आपके साथ में इतनी प्रॉब्लम्स है। दूसरी चीज, आप लोगों से बहुत एक्सपेक्ट करते हैं। <clears throat> देखिए, सपोज कीजिए आपके हॉस्टल में, आप सपोज करें एक हॉस्टल में रहते हैं, आपके रूममेट की तबीयत खराब है, आपने ना उसकी हद सेवा करी है, ठीक है, एक मिनट दीजिए मुझे। हम्म, तो क्या बात है कि आपने ना अपने रूममेट की हद सेवा करी, आपने उसको नहलाया, खिलाया, पिलाया, हॉस्पिटल लेके गए, उसकी दवाई का, मेडिसिन का, सबका ध्यान रखा। अब कुछ छह सात महीने बाद बातें ठंडी हो गई, वो बंदा सही हो गया, आप बीमार पड़ गए, हम्म, अब उसने आपकी देखरेख नहीं करी। तो इसका मतलब मैं ब्यूटीफुल पीपल, ऐसा नहीं है कि आप उसको गलत ठहराएँगे। देखिए, जब आपने उसकी मदद करी, <clears throat> आपका मन सच्चा था, आपने उसकी मदद कर दी, वो तो आपसे सामने से नहीं आया था ना मदद लेने के लिए, आपके पास चॉइस थी कि आप करें या ना करें, आपने कर ली। अब यही चीज उसके ऊपर निर्भर है, ये उसका लुकआउट है कि वो आपकी मदद करे या ना करे। समझ रहे हैं मैं क्या बोल रही हूँ? सिंपल सी बात है, यही चीज है कि आपने ना अनएक्सपेक्टेड भावना में जीना है, अनएक्सपेक्टेड रहना है, कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना किसी से, कोई आशा नहीं। मुझे पता है टफ होता है, लेकिन पाइल नंबर वन में भी यह गाइडेंस आई थी कि आपको एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण चीज, आप गो विद द फ्लो की एनर्जी में नहीं रहते, ठीक है। आप <clears throat> गो विद द फ्लो की एनर्जी में नहीं रहते, आप हमेशा परेशान रहते हो, हम्म, हर वक्त दुखी रहते हो, फ्रस्ट्रेटेड रहते हो। क्या मिलेगा मुझे बताओ? कुछ मिलेगा? आज तक मिला आपको कुछ? नहीं मिला ना। ऐसे करोगे कुछ नहीं मिलेगा, कुछ हासिल नहीं होगा। तो सबसे पहली चीज, गो विद द फ्लो की एनर्जी में रहो, किसी चीज के लिए इंतजार मत करो। आपने अपने आप को बहुत बदला है और बदलो, पेशेंस के साथ नहीं, पॉजिटिविटी के साथ रहो, ठीक है। चेंज your P perspective. <laughs> आप पेशेंस नहीं, पॉजिटिविटी की एनर्जी में रहें, अच्छा सोचें, लोगों के बारे में भी, खुद के बारे में भी, सब कुछ पॉजिटिव करें, सब पॉजिटिव होगा, ठीक है। आपके लिए आए हैं यहाँ पे <clears throat> रेमेडीज के लिए हनुमान जी, कृष्ण जी, आसन्स एंड क्रियाएं। हो सकता है आप डिवोटी हो हनुमान जी के या कृष्ण जी के, नहीं है कोई बात नहीं, आप इनकी पूजा करने की कोशिश करें। नहीं कर पा रहे हैं, रिलीजन डिफरेंट है, कोई बात नहीं, आप आसन्स कीजिए, योगा आसन्स कीजिए, कुछ प्राणायाम कीजिए, नाड़ी शुद्धि कीजिए, क्रियाएं कीजिए पॉजिटिविटी के साथ, आपका भला होगा। हम्म, एक चीज आपने जरूर करनी है, आपने क्या करना है, एवरी फ्राइडे, एवरी फ्राइडे या एवरी थर्सडे जरूरतमंद लोगों को कुछ ना कुछ बांटना है, ठीक है। अब मीठा और नमक ना दे, कुछ भी बांटे लेकिन मीठा नमक ना दे, ये आपने करना है एवरी फ्राइडे। हम्म, दूसरी चीज आपने क्या करनी है, अब जब आपका फुल मून आएगा तो आपने एक रिचुअल परफॉर्म करना है। आपने एक वाइट कलर का लेना है, आपने <clears throat> रेक्टेंगल, ठीक है, रेक्टेंगल लेना है वाइट कलर का पीस ऑफ पेपर, उस पे अपना नाम लिखना है और अपने नीचे जो प्रॉब्लम है ना वो लिखनी है कि जो भी आपकी प्रॉब्लम है, स्टडी रिलेटेड है, करियर रिलेटेड है, लव रिलेटेड है, जो भी प्रॉब्लम है, क्योंकि पाइल नंबर टू में बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। आप वो चीज लिखिए और वो चीज लिख के नीचे ब्लैक कलर के पेन से तीन क्रॉस बनाइए, ठीक है। प्रॉब्लम को लिख के प्रेजेंट टेंस में और क्रॉस बनाइए, और वो जो ऊपर सब कुछ आपने लिखना है ना वो सब कुछ आपने लिखना है ब्लू कलर के पेन से। अब इसको फोल्ड करके भगवान जी के <coughs> मंदिर में रख दो, जो आपके घर का मंदिर है ना उसमें रख दो। घर में कोई मंदिर नहीं है कोई बात नहीं, आप अपने तकिए के नीचे, अपने गद्दे के नीचे रख दो, ठीक है। ऐसा कर सकोगे। अब आपने क्या करना है, जब फुल मून आएगा तो आपने एक वाइट कैंडल लेनी है और उस पेपर को उससे जला देना है, ठीक है। जलाते वक्त उसके जो एशेस बचेंगे उसको फ्लो कर देना है हवा में और डिवाइन को बोलना है, डिवाइन अभी आपको समर्पित, टोटली सरेंडर कर देना फिर उस चीज को लेके, और ओवर थिंकिंग मत करना। ये चीज आपने करनी है। कर पाएंगे आप? I hope आप कर पाएंगे। ओके, अब मैं देखती हूँ कि, अ, आप लोगों का जो काम है, ठीक है, आपकी जिंदगी की जो खुशियां हैं वो कब तक आएंगी। मैंने आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बताए, प्रॉब्लम्स बताई, रीजंस बताए, अब बताती हूँ समय। ओके, कुछ लोगों के लिए दो महीने, कुछ लोगों के लिए छह साल, कुछ लोगों के लिए पांच दिन और कुछ लोगों के लिए एक महीना। पांच साल उन, अ, छह साल, पांच साल उन लोगों के लिए आया है जिन लोगों को हो सकता है फॉरेन जाना हो या फिर कुछ बहुत बहुत बड़ा करना हो, ठीक है, उस चीज को लेके बैठे हैं तो गो विद द फ्लो की एनर्जी में रहे, समय लगेगा। और कुछ लोगों के लिए सिर्फ महीना, कुछ लोगों के लिए दो महीने और कुछ लोगों के लिए सिर्फ पांच दिन का समय आया है। कैन यू बिलीव, सिर्फ पांच दिन। तो कब जिंदगी पलट जाए ना, कब जिंदगी ले ले फैसला किसी तरीके का, कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता। आप ना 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 करते रह जाओ और चीजें हाँ हाँ में बदल जाए। ओके, तो गो विद द फ्लो की एनर्जी में रहो। आपके लिए trust the universe, expect miracles and friendship and union. तो आपके लिए तीन एडवाइसेस आई हैं कि ट्रस्ट करें यूनिवर्स पर, डिवाइन पर, सब सही होगा। मिरेकल्स आपकी जिंदगी में जरूर होंगे, बस थोड़ा सा अच्छा सोचो, प्लीज थोड़ा सा अच्छा सोचो। फ्रेंडशिप, पॉजिटिविटी, यूनियन सब मैनिफेस्ट करोगे, थोड़ा सा अच्छा सोचो। हम्म, तो अच्छा सोचोगे, अच्छा पाओगे, अच्छा होगा। I hope pile number two people आप लोगों को सेटिस्फाइड हुई होंगे आप लोग इस रीडिंग से, आप लोगों को अच्छा लगा होगा जान करके अपनी मुसीबतों के बारे में भी, रीजंस के बारे में भी, समय के बारे में भी, कब सब सेटल हो सकता है। And if you want any kind of personal paid readings तो आप लोग मुझे मेल कर दें या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दें। अपना अपना प्लीज ध्यान रखें, खुद से ढेर सारा प्यार करें और इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। बाय।